फिर दिखा Tamil Nadu का पारंपरिक खेल, सांड और इंसानों में दिखी जंग। बेकाबू सांड ने लोगों को खूब नचाया। जी हां, Supreme Court के Ban हटते ही Tamil Nadu का पारंपरिक खेल Jallikattu फिर से शुरू हो गया है। आज सूबे के सीएम Palaniswami ने अलंगलूर में Jallikattu को हरी झंडी दिखाई, जिसके बाद बेकाबू सांड को काबू में लाने का खेल शुरू हो गया। इस खेल में जहां एक हजार सांड तो वहीं बारह सौ युवकों ने हिस्सा लिया, जिसमें से जीतने वाले को Palaniswami चमचमाती कार देंगे। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि जैसे ही Palaniswami ने हरी झंडी क्या दिखाई, बेकाबू सांड को काबू में लाने के लिए लोगों की भाग दौड़ शुरू हो गई। तो वहीं वहां मौजूद दर्शकों का जोश भी अपने चरम पर है। हर साल Tamil Nadu में Pongal महोत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है, जिसका एक बड़ा हिस्सा Jallikattu को माना जाता है। और शायद यही वजह है कि हर साल Tamil Nadu के लोग अपने पारंपरिक खेल Jallikattu को बड़े स्तर पर खेलते हैं। वैसे इससे पहले बीते सोमवार को खेले गए Jallikattu में एक सांड ने एक दर्शक की जान ले ली थी, तो वहीं ग्यारह प्रतिस्पर्धी घायल हो गए थे। N M F news की रिपोर्ट।